हए तो है गाईज वेट्वाइक टुमायान अधर वीडियो तो आज के व्लोग में हम बात करेंगे यूटूब मॉनेटाइजेशन की उपर हम बहुत मेनत करते हैं यूटूब पे वीडियो अधालते रहते हैं बहुत सारा इसे वेट करते ही हमारा चैनल कब मॉनेटाइज तो उसके पीछे की जो भी उसके एफट्स है और उसने जो ट्रिक्स यूज़ किये हैं हम इस वीडियो में बात करेंगे प्लीज इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहेना तभी जाकि आपको पता चलेगा कि मैंने इसमें क्या बताया है और यह से क्यों हुआ इतने जल्दी और मॉनेटाइज़ के टाइम क्या प्रिकोशन्स लेने है कैसे आपको अप्रूवल मिल जाएगा यूटुब की तरफ से आपको अर्निंग करने के लिए या यूटुब क्यों पार्टिनर प्रोग्राम है उसमें एक्सेस करने के लिए तो मैंने इस चानल स्टार्ट किया थ तो मेरा जो गॉट्स टाइम जो कंप्लेट हुआ है 3,812 तो मुझे अल्मोस 4,000 कंप्लेट करने के लिए अभी अल्मोस 180 अवर्स का टाइम प्रेड बाकी है अभी मेरा अपडेट नहीं हुआ इसलिए इसा दिख रहा है बट यह 9 मन्त के लिए बहुत ही कम मतलब समय नहीं ह है ज्यादा टाइम हो गया एक्शली में इस पर कंसिस्टंट नहीं था डालने के लिए जो भी था मेरा जो क्राफ्स देख सकते हैं बीच-बीच में जो है यह फेबरुर्य और यह जो है डालना स्टार्ट किया था और उसके बाद ही मुझे आप देख सकते हैं या पर हाइस अपको कॉंस्टंटल इस पर वीडियो डालते रहना है कि सो काई मैं अपनी सिस्टर का केस बताओ तो उसने जो वीडियो स्टार्ट किये थे ओभी सेंट प्रेड में नाइन टो एट मंथ हो गये उसको भी तो उसने क्या किया उसका कुकिंग चैनल है तो कुकिंग चैनल पर जो उसने वीडियो डालना स्टार्ट किया स्टार्टिंग में जो नॉर्मल सब यूटूबर्स का होता है कि व्यूज ने आ रहे हैं दस व्यूज आ रहे हैं तो उसने क्या किया कंसिस्टंसी मेंटेन किया वीक में मतलब 4 और 5 ताइमस उसने वीडियो डाले है और व्यूज विचुन याई जब्सक्राइबर रहे Pfizer वीरूढने का츠 पर से कर सब्सक्राइबर बढ़ाने थे हैं तो सब्सक्राइब बढ़ते हैं में याँ शॉर्ट तो मैं यह अलग आगा कॉन्ट से करिए क्या है मॉनेटाइस करोगे तो आपको दो सेप्रेट इसन करने पड़ेंगे एक तो शॉर्ट करेगा एक लॉट वीडियो करेंगा अगर आपको आपको आपका चैनल लॉट वीडियो के लिए बना है तो आप डेफिनेटी उस पे लॉट रहेगा तो इसके लिए क्या होगा आपका audience retention मतलब नीचे जाला जाएगा और आपको जो views मिलने थे हो कम हो जाएगे तो यहीं आपको मैंड में रखना है कि अगर long videos डाल रहे तो long videos continue करो शॉट्स डाल रहे मेरा experience है और मैं sister का भी experience यहीं है कि long videos डाल रहे तो बिच-बिच में डाल रहे ना बट focus रहे चाहिए long videos पे और earning जो रहेंगा long videos में ज्यादा रहेगा शॉट्स वीडियो में earning नहीं रहता है बहुत मिलियंस में आएगे तब आपका चैनल भी monetize होगा और आपको जो views में लेंगे आपको जो एड्स आते हैं एक्चुली YouTube केसे करता है आपको क्यों पार्टनर बनता है जो एड्स आते हैं उसके उसके basis पे आपको earnings होता है अगर आपका वीडियो लॉंग रहेगा तो उसमें एड्स पी ज्यादा आएंगे ज्यादा होने के चांसे से तो अभी मुझे सब्सक्राइब करना है और मुझे जल्दी मॉनेटाइज नहीं होगा मेरा चैनल तो हां अगर मॉनेटाइज का भी आपको सोच रहे होगे तो आपको कम्यूनिटी गाइड लाइस और स्ट्राइक वो सबको ध्यान में रखते हुए आपका चैनल फॉलो करना है कंटीनिव करना है और वाइस आपको मॉनेटाइजेशन के टाइम दिक्कत हो सकती अगर जैसे मेरे जो किया उसने कुछ बेसा स्ट्राइक नहीं थी कुछ भी नही आपको चैनल पर स्ट्राइक नहीं रहनी चाहिए कुछ भी वार्णिंग नहीं रहनी चाहिए तो यही चीजह है जो मैं आपको बता रहा था और मॉनेटाइजेशन के बाद जब आपको जो डॉलर का साइन आता है हर वीडियो के उपर और हर आपके जो भी कुछ अपना time spend करना इससे कुछ होता नहीं है आपको कुछ उससे मिल रहा होगा या output आ रहा है तो ही कुछ तो इस में टाइम देना बेने पीचल रहेगा और बंद कर दो अगर आप जसे से टाइम पस के लिए कर रहे हो अगर उसके बाद एक और वीडियो लेकर आओंगा कि मिल और कैसी हुआ कैसे process रहेगा monetization के time के लिए अब कैसे form फिल कर सकते है क्या क्या attributes रहेंगे क्या topic रहेगा कैसे उसको submit करना है और कब आपको reply आएगा इसके लिए मैं अलग से next time वीडियो बनाऊंगा next vlog में तो thanks for watching अगर आप मेरे channel पे नहीं हो तो subscribe कर देना और इस वीडिय